हेलो बच्चों, आज हम आप लोगों को आपकी हिंदी की बुक है जो class 7 की बसंत भाग 2, उसका लेसन नंबर 2 जिसका नाम है दादी माँ। ये एक कहानी है और इसके जो लेखक हैं वो है शिव प्रसाद सिंह जी। इस लेसन, आपके जो पाठ्य पुस्तक है लेसन नंबर 2 दादी माँ, इस लेसन का आज हम लोग क्या करेंगे, प्रश्न अभ्यास करेंगे। ओके, तो इसका चलिए शुरू करते हैं Question Answer, जिसमें पहला ये आपके लेखक है शिव प्रसाद सिंह जी। इस कहानी से आपका पहला क्वेश्चन, तो पहला क्वेश्चन जो है इस लेसन का, लेखक को अपनी दादी माँ की याद के साथ साथ बचपन की और किन किन बातों बातें याद आ जाती है। अब यहाँ पे आपको बता दें, अगर आपने सारांश को, अगर आपने मेरे पिछले वीडियो में सारांश को नहीं देखा है तो आप जाके देख लीजिए, या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी class 7 hindi में जाके देख लीजिए, आपको वहाँ पे इसका सारांश मिल जाएगा। उसको अच्छे से आप वीडियो को देख लीजिए ताकि आप यहाँ पे क्वेश्चन के आंसर को आराम से दे सके और एक बार सुनने के बाद आपको याद हो जाए कि लेखक को अपनी दादी माँ के याद तो आती है, उसके साथ साथ और भी बहुत सारी बातें जो होती है जो बचपन की लेखक को याद आ जाती है। तो चलिए कौन-कौन सी बातें हैं इसके आंसर को समझते हैं, जानते हैं कि जब लेखक को मालूम हुआ कि उनकी दादी माँ की मृत्यु हो गई तो उनके आंखों के सामने दादी माँ की सभी यादें क्या हो जाती हैं, सजीव हो उठती हैं। सजीव हो उठती हैं मतलब ऐसा लगता है कि उनके आंखों के सामने वो सारे पल जो उन्होंने बचपन में दादी माँ के साथ बिताए थे वो सब कुछ अब अभी तुरंत हो रहा है, ऐसा उनको प्रतीत होता है, वो याद आ जाते हैं वो सारे पल। और साथ ही उन्हें अपने बचपन की बहुत सारे बातें भी याद आने लगती हैं, जैसे लेखक न चाहते हुए भी उस गंधपूर्ण झाग से भरे जलाशयों में कूदकर नहाना, मतलब क्वार का महीना रहता है, मैंने आपको सारांश में बताया था, बारिश का मौसम रहता है, चारों तरफ पानी रहता है और पानी में बह के बहुत सारे घास वगैरह भी बहकर आ जाते हैं और वो घास सड़ कर एकदम एक पूरा वातावरण गंध से भरा भरा हुआ हो जाता है। और वहीं पर एक जलाशय रहता है जो पूरे गंधपूर्ण झाग से भरा हुआ रहता है, लेकिन वहाँ पे जो बच्चे रहते हैं गांव के वो उसी जलाशय में नहा कूद कर नहाना बहुत पसंद करते हैं। और एक बार लेखक भी उस पानी में एक दो बार वो नहा लेते हैं, जिसके कारण वो क्या पड़ जाते हैं, बीमार पड़ जाते हैं। और बीमार हो जाने के कारण दादी माँ दिन रात उनकी सेवा करती हैं। और किशन भैया की शादी में भी औरतें द्वारा गाए जाने वाले मनमोहक गीत, उनकी शादी में क्या होता है, औरतें बहुत ही अच्छे अच्छे गीत गाती हैं। और रात के अभिनय, और उस शादी में रात में एक अभिनय होता है, उस अभिनय के समय चादर ओढ़कर लेखक सोए रहते हैं और फिर उसके बाद वो पकड़े जाते हैं। और रामे की चाची की घटना, मैंने ये भी बताया था कि रामे की चाची की भी एक घटना होती है जो दादी माँ से वो पैसे ली रहती हैं, उसका ब्याज भरना रहता है। तो ये सब घटना सब उनको क्या होता है, लेखक को याद आ जाता है।
ठीक है, जब लेखक को पता चलता है कि दादी माँ की मृत्यु हो गई तो उनकी आंखों के सामने दादी माँ की हर एक यादें सजीव हो उठती हैं, सामने आ जाती हैं, ऐसी प्रस्तुत होती जैसे ये सारी घटना अभी भी घट रही है। साथ ही उन्हें अपने बचपन की बहुत सारी बातें भी याद आने लगती हैं, जैसे लेखक को ना चाहते हुए भी उस गंध से भरे हुए झाग से भरे जलाशय में कूद कर नहाना पड़ा। फिर बीमार हो जाने पर दादी माँ दिन रात उनकी सेवा की। किशन भैया की शादी में औरतों द्वारा बहुत सारे अच्छे अच्छे गीत गाए गए और रात को जब अभिनय हुआ उस शादी के समय तो उसमें लेखक वहाँ चादर ओढ़कर सोए रहते हैं, क्योंकि वहाँ आदमी को सोना अलाउ नहीं रहता है, फिर भी लेखक सोए रहते हैं, फिर पकड़े जाते हैं और रामी की चाची की जो घटना होती है ये सभी घटना लेखक को याद आ जाता है, यही सब बातें याद आ जाती हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू। दादा की मृत्यु के बाद लेखक के घर की आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है, तो वो क्यों हो गई थी? तो दादाजी की मृत्यु के बाद लेखक के घर की आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो गई थी। क्यों? क्योंकि जीवन में कपटी मृत्यु और शुभ चिंतकों की जैसे बाढ़ आ गई थी। उनके जीवन में क्या क्या हो गया था? उनके जीवन में कपटी मित्र जो पैसे उनसे लेकर उनको नहीं देते थे, उनके शुभ चिंतक, उनके जो खास खास दोस्त थे, व्यक्ति थे, उन लोगों की जैसे बाढ़ सी आ गई थी। ऐसे बहुत से लोग उनके जीवन में आ गए थे, जिसके कारण उनकी आर्थिक स्थिति बिगड़ चुकी थी, खराब हो चुकी थी, खराब हो गई थी। इन गलत मित्रों की संगति ने घर का सारा का सारा धन क्या कर दिया, नष्ट कर दिया, खत्म कर डाला। और इसके अतिरिक्त दादाजी के श्राद्ध में भी दादी माँ के मना करने के बावजूद भी लेखक के पिताजी ने क्या किया था, ज्यादा धन खर्च कर दिया था। जब दादाजी की मृत्यु हो गई थी तब लेखक के पिताजी ने बहुत ज्यादा खर्च कर दिए उनके श्राद्ध में, और खर्च की हुई संपत्ति घर की नहीं थी, वो सब कहाँ से ली गई थी, कर्ज में ली गई थी। और दादी माँ के मना करने के बावजूद भी पिताजी ने नहीं माना, जिससे घर की मौजूदा हालत क्या हो गई थी, बिगड़ गई थी, आर्थिक स्थिति बिगड़ गई थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, कि दादी माँ के स्वभाव का कौन सा पक्ष आपको सबसे अच्छा लगता है और क्यों? तो इसका आंसर चलिए जानते हैं। तो दादी माँ के अंदर ऐसे बहुत सारे स्वभाव थे, अच्छे अच्छे गुण थे जो मुझे बहुत अच्छे लगते थे। जैसे दादी माँ का सेवा करने का स्वभाव, जब लेखक बीमार पड़ते हैं तो दादी माँ दिन रात उनकी सेवा करती हैं। लोगों की रक्षा करना, बाहर के गांव में भी जब लोग बीमार पड़ते तो वो दादी माँ से हजारों किस्म की उनको दवाओं का नॉलेज रहता है, दादी माँ को उनसे पूछने के लिए आते थे। लोगों पर वो उपकार करती थी, उपकार करना सरस भाव, जैसे कि रामी की चाची, उन्होंने दादी माँ से कर्ज लिया था रामी की चाची ने, तो पहले तो दादी कठोरता से उनसे ब्याज मांगती हैं, लेकिन वो रामी की चाची की बेटी का शादी होने के कारण वो उस ब्याज को नहीं दे सकती हैं।
फिर दादी माँ क्या करती हैं, रामी की चाची पर उपकार करती हैं, उनके उधारी के जो पैसे रहते हैं और जो ब्याज के पैसे सबको छोड़कर उल्टा सरस स्वभाव यहाँ पे कहा जा रहा है ना, ये तो उपकार कर दी, उनके ब्याज के पैसे उनका कर्ज तो माफ कर दिया, साथ ही उनको दस रुपये उनकी बेटी की, रामी की चाची की बेटी की शादी के लिए देती हैं। तो ऐसी आदि बहुत सारी मतलब ऐसी बातें हैं, क्योंकि इन्हीं कारणों से वे दूसरे के मन को क्या करती थी, जीतने में हमेशा सफल रहती थी। देखिए यहाँ पे फिर वही सारी बातों को बताया जा रहा है कि लेखक के बीमार हो जाने पर दा, दादी द्वारा उनकी सेवा करना, रामी की चाची की बेटी से उनके घर में जाकर उनकी सहायता करना, पिछला बकाया ऋण को माफ करना और लेखक के पिताजी की जो आर्थिक तंगी रहती है उसको भी दूर करने के लिए क्या करती है दादी, सोने के कंगन बॉक्स से निकाल कर लेखक के पिताजी को दे देती हैं। तो इन्हीं सभी बातों से यह पता चलता है कि दूसरों की मदद करना ही उनके जीवन का क्या था, प्रमुख उद्देश्य था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कहानी से आगे। इसका क्वेश्चन नंबर वन है कि आपने इस कहानी में महीनों के नाम पढ़े हैं, जैसे क्वार, आषाढ़ और माघ। तो इन महीनों में मौसम कैसा रहता है इसके बारे में लिखिए। तो चलिए जानते हैं कि क्वार का महीना कैसा रहता है। तो क्वार का जो महीना होता है वो बारिश और सर्दियों के बीच का महीना होता है। इस महीने में न ही अधिक गर्मी पड़ती है और न ही अधिक सर्दी होती है, ठंडी होती है। आषाढ़, आषाढ़ का जो महीना होता है, आषाढ़ के महीने में बहुत ज़्यादा गर्मी और कभी-कभी तो थोड़ी बहुत वर्षा भी हो जाती है, बारिश भी हो जाती है। माघ, माघ के महीने में तो बहुत ही ज़्यादा सर्दी, मतलब बहुत ही ज़्यादा ठंड होता है। आगे बढ़ते हैं next question, question number two. अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती हैं। लेखक के इस कथन के अनुसार यह बताइए कि किस मौसम में कौन कौन सी चीज़ें विशेष रूप से मिलती हैं। ठीक है, जैसे मौसम तीन प्रकार के होते हैं, सर्दी, गर्मी और बरसात। तो सर्दी के मौसम की क्या बातें हैं, ऐसी कौन कौन सी चीज़ें जो विशेष रूप से मिलती हैं। सर्दी मतलब ठंडी की, ठंड की बात हो रही है, तो सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। लोग गर्मा गर्म पेय पदार्थ, मतलब गर्म गर्म जैसे चाय वगैरह होता है, गर्म चीज़ पीना पसंद करते हैं। सर्दी का जो मौसम होता है उसमें फलों में जैसे सेब, अमरूद, केले, अंगूर मिलते हैं और सब्जियों में पालक का साग, बथुआ का साग, सरसों का साग, मटर, फूल गोभी, मूली सबसे अधिक मात्रा में मिलते हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं गर्मी। गर्मी के मौसम में क्या होता है कि गर्मी के मौसम में तो आम, लीची, खरबूजा, तरबूज, खीरा, ककड़ी, अंगूर ये सब फल मिलते हैं। सब्जियों में जैसे भिंडी, टिंडा, तरोई, घिया, कटहल, खीरा, ककड़ी आदि ये सब मिलते हैं। अब आते हैं बरसात के मौसम में, तो उसमें क्या होता है कि बरसात के मौसम में तो बहुत ज़्यादा वर्षा होती है और तेज़ हवा भी चलती है। कई प्रकार के फल भी मिलते हैं जैसे आम, आलू बुखारा, खुरमानी के अलावा इस मौसम में सब्जियों में भी जैसे बैगन, करेले, परवल, फलियाँ, ये सभी सब्जियाँ बहुत ही अधिक मात्रा में पाई जाती है। तो ये हो गया तीनों मौसम के बारे में, उनकी जो गुण होती हैं, उनके जो विशेष प्रकार के चीज़ मिलते हैं, उन सभी के बारे में।
आगे आते हैं अनुमान और कल्पना। इसका जो क्वेश्चन नंबर वन है वो है कि इस कहानी में कई बार ऋण लेने की बात करी गई है, मतलब ऋण मतलब उधार लेने की बात तो हम लोगों ने पढ़ा है, आपने पढ़ी। अनुमान लगाइए कि किन किन पारिवारिक परिस्थितियों में गांव के लोगों को ऋण लेना पड़ता होगा, मतलब कौन कौन सी ऐसी स्थिति आती होगी परिवार में जिसके लिए जो गांव के लोग होते हैं वो लोग कर्ज लेते होंगे, उधार लेते होंगे, और यह उन्हें कहाँ से मिलता होगा, गांव के लोगों को यह कर्ज कहाँ से मिलता होगा। और बड़ों से थोड़ा बातचीत करिए और बातचीत करके इस विषय में लिखिए। चलिए अब इसके आंसर को जानते हैं कि गांव के लोग ज़्यादातर आर्थिक तंगी से क्या रहते हैं, परेशान रहते हैं। कई बार उन लोगों के सामने ऐसी परिस्थितियां भी आ जाती हैं कि लोगों को ऋण लेना मतलब एक कर्ज भी लेना पड़ जाता है, ऐसी परिस्थिति आ जाती है। जैसे शादी विवाह के खर्च के लिए उन लोगों को कर्ज लेना पड़ जाता है, मकान बनवाने के लिए उन लोगों को कर्ज लेना पड़ जाता है, बच्चों के फीस जमा करने के लिए कर्ज लेना पड़ता है गाँव के लोगों को, फसलों की जो बुआई बुआई होती है उस बुआई को करने के लिए भी गांव के लोगों को ऋण लेना पड़ जाता है, कर्ज लेना पड़ जाता है, पशु को खरीदने के लिए, जानवरों को, किसी पारिवारिक सदस्य की अगर मृत्यु हो जाए तो उसके बाद उनके अंतिम संस्कार को करने के लिए, इस तरह के बहुत सारे रीजन होते हैं, परिस्थिति आती है आर्थिक तंगी के कारण उनको क्या करना पड़ता है, ऋण मतलब कर्ज लेना पड़ जाता है गांव के लोगों को। और यह ऋण उन्हें कहाँ से मिलता है, गांव के जमींदारों व साहूकारों द्वारा भी प्राप्त होता है। लेकिन आजकल तो गांव के जमींदार साहूकार के साथ साथ तो बहुत सारे ऐसे बैंक अब आ गए हैं, जैसे राष्ट्रीयकृत बैंक, सरकार के विभाग, डाकघरों, इन सबसे भी उनको ऋण आसानी से मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं next question, question number two. घर पर होने वाले उत्सव और समारोहों में जो भी मतलब त्यौहार होता है, कुछ भी फंक्शन होता है, बर्थडे वगैरह, उसमें बच्चे क्या-क्या करते हैं, तो अपने अपने मित्रों के अनुभवों के आधार पर लिखिए। तो आप इसे खुद आपस में दोस्तों से बात करके आप लिख सकते हैं कि आप कोई भी उत्सव, कोई भी समारोह होता है, चाहे बर्थडे पार्टी हो या शादी समारोह हो, उन सब में आप क्या-क्या करते हैं। तो मैंने यहाँ थोड़ी सी बातों को बताया है कि जैसे घर में होने वाले कोई उत्सव होता है, कोई समारोह होता है, कोई त्यौहार होता है, तो उसमें बच्चे बहुत कुछ करते हैं, जैसे नए-नए कपड़े पहनना, बहुत से प्रकार के खाना खाने का आनंद लेना, नाचना गाना, खूब मस्ती करना। और इसके अतिरिक्त यदि आप भी कुछ और भी करते हैं तो आप अपने मित्रों से इस विषय में बातचीत करिए और उनके बारे में लिखिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, भाषा की बात। भाषा की बात का क्वेश्चन नंबर वन क्या है कि नीचे दी गई पंक्तियों को ध्यान दीजिए। क्या दी गई पंक्तियां हैं, जैसे जरा सी कठिनाई पड़ते अनमना सा हो जाता है सन से सफेद। तो समानता का बोध कराने के लिए, अब समानता मतलब एक दूसरे को समान बनाने के लिए यहाँ पे किसका प्रयोग किया गया है, सा सी से का प्रयोग किया गया है। जैसे जरा सी कठिनाई पड़ते, कठिनाई जरा सी, कैसी है, थोड़ी सी, अनमना सा हो जाता है, ठीक है, अनमना सा, सा का प्रयोग किया गया है। सन से सफेद, यहाँ सफेद का सन से समानता किया गया है कि सन से सफेद। तो ऐसे पांच और शब्द लिखना है और उनका क्या करना है, वाक्य में प्रयोग करना है, इसी सा से सी का प्रयोग करके।
यहाँ देखिए मैंने आपको बताया है पांच शब्द, जैसे फूल सी, मिश्री सी, सुंदर सा, शहद सा और रुई से। ये मैंने पांच शब्द यहाँ पे लिया गया है और इसका वाक्य प्रयोग भी किया है। जैसे फूल सी है तो फूल सी है तो आज तुम फूल सी सुंदर लग रही हो। मिश्री सी है तो इसका क्या वाक्य प्रयोग है, जैसे छोटी बच्चियों की बातें मिश्री सी मीठी होती हैं। नेक्स्ट है थर्ड में सुंदर सा, तो इस गाने का जो मुखड़ा है वो कितना सुंदर सा है। नेक्स्ट है फोर्थ शहद सा, यह आम शहद सा मीठा है। यहाँ पे भी क्या किया जा रहा है, समानता बताई जा रही है कि आम कैसा है, शहद के जैसा मीठा है। यहाँ पे सुंदर सा, जिससे गाने का मुखड़ा कैसा है, सुंदर सा समानता है। छोटी सी बच्ची की बातें कैसी है, मिश्री सी मीठी है। आज तुम बहुत सुंदर लग रही हो फूल सी, तो कि उसकी सुंदरता को किससे कंपेरिजन समानता दिखाया गया, फूल से। रुई से, नानी जी के बाल रुई से भी सफेद हो गया, तो यहाँ पे नानी जी के बाल को जो समानता दिखाया गया किससे दिया गया, रुई से किया गया है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर वन का आंसर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू कि कहानी में छू छू कर ज्वर का अनुमान करती, पूछ पूछ कर घर वालों को परेशान कर देती। ठीक है, ये कहा गया ना कि छू छू कर हर समय ज्वर का अनुमान करती रहती और पूछ पूछ कर घर वालों को परेशान कर देती। इस तरह के वाक्य आए हैं, ठीक है, इस तरह के सेंटेंस आए हैं। तो किसी क्रिया को जोड़ देकर कहने के लिए एक से अधिक बार एक ही शब्द का प्रयोग होता है। ठीक है, जैसे छू छू कर एक से अधिक बार प्रयोग हुआ क्योंकि उस क्रिया पे बहुत ही जोर दिया गया, पूछ पूछ कर। तो जैसे वहां जा जाकर थक गया। अभी हम लोग जब बहुत थक जाते हैं तो क्या बोलते हैं, हम वहां जा जाकर थक गए, मतलब बहुत ही जोर दिया जा रहा है उस काम को। उन्हें ढूंढ ढूंढ कर देख लिया। अब किसी चीज को ढूंढ रहे हैं तो एक बार अगर हम किसी चीज को ढूंढते हैं तो इसे हम मैंने उसे ढूंढा, लेकिन बहुत बार ढूंढते हैं तो बोलते हैं ना ढूंढ ढूंढ कर थक गया, मतलब उस काम को मैंने बहुत ज्यादा किया। तो इसी प्रकार के पांच वाक्य हमें और भी बनाने हैं। तो चलिए आगे और पांच वाक्य को बनाते हैं, जिसमें पहला क्या है, मैं तो चल चल कर थक गया। दूसरा है, माँ न जाने क्यों जोर जोर से चिल्ला रही थी। तीसरा है, रोहन छत से गिरते गिरते बच गया। चौथा है, सागर के किनारे दूर दूर तक कोई जहाज नहीं था। पांचवा है कि मेरे बार बार मना करने पर भी शीला घर छोड़कर चली गई। तो इसी तरह के आप भी, अगर आपके पास भी कोई वाक्य है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछ रहा है कि बोलचाल में प्रयोग होने वाले शब्द और वाक्यांश दादी माँ कहानी में, ठीक है, बोलचाल के ऐसे बहुत सारे मतलब वहाँ पे शब्द हैं और बहुत सारे ऐसे वाक्य भी हैं जो दादी माँ में आए हैं। अब कह रहे हैं कि ये जो शब्द हैं, इन शब्दों और इन जो वाक्य है इसका पता वाक्यांशों से पता चलता है कि यह कहानी किसी विशेष क्षेत्र से संबंधित है। मतलब वो जो शब्द हैं, वो जो वाक्य हैं जो दादी माँ कहानी में आए हैं, उसको पढ़ने से ऐसा लगता है कि ये किसी एक पर्टिकुलर, एक विशेष क्षेत्र, एक, एक पर्टिकुलर एरिया से लिया गया है, मतलब कहानी के बारे में बताया जा रहा है।
ऐसे शब्दों और ऐसे वाक्यांशों में हम लोग क्या बोलते हैं, क्षेत्रीय बोलचाल की बहुत सारी खूबियां होती हैं, ठीक है। जैसे उदाहरण के लिए कि निकसार, बर, बरहमा, उरीन, चिवड़ा, छौका इत्यादि आदि शब्दों को देखा जा सकता है। और इन शब्दों का उच्चारण अगर अन्य क्षेत्रीय बोलियों में देखा जाए तो वो बहुत ही अलग ढंग से होता है। जैसे चिवड़ा को क्या बोलते हैं, चिड़वा, चुड़त्र या पोहा, या इसी तरह छौका को क्या बोलते हैं, छौंक, तड़का, इस तरह भी कहा जाता है। तो निकसार, उरीन और बरहमा शब्द क्रमशः किससे लिया, किससे मतलब क्षेत्रीय रूप से लिया गया, निकास, उरीन और ब्रह्म शब्द का क्षेत्रीय रूप है। इस प्रकार के दस शब्दों को बोलचाल में उपयोग होने वाली भाषा बोली से एकत्र करना है और कक्षा में लिखकर दिखाना है। तो चलिए इसके आंसर को जानते हैं कि निम्नलिखित ऐसी बोलचाल की भाषा से प्रचलित शब्द है और इसका हिंदी रूप आना है। जैसे मिट्टी, मिट्टी को माटी और मट्टी भी कहते हैं। घासलेट जैसे मिट्टी का तेल या किरासन तेल भी कहा जाता है। घना, घना को अधिक को क्या बोलते हैं, कोई भी चीज अधिक होती है तो बोलते हैं बहुत घना है। व्यक्ति, व्यक्ति जैसे बंदा, वो बंदा व्यक्ति की बात होती है। चादर, चादर को चद्दर भी कहा जाता है। प्यार, दुलार, सुबह, सुबह को सवेरा और सवेरा भी। नाटक, नौटंकी भी कह सकते हैं क्षेत्रीय भाषा में। कौवा को कागा या कौवा भी क्षेत्रीय भाषा में कहा जाता है। विवाह को ब्याह या शादी भी कहा जाता है कहीं कहीं अपने अपने क्षेत्र में। कृष्ण को किशन भी कहा जाता है। घड़ा को मटका, गगरिया, घैली भी कहा जाता है। स्नान को नहाना कहा जाता है। तो इसी तरह अगर आपके पास इस तरह के अन्य क्षेत्रीय भाषाओं के शब्द हैं तो उन्हें पूछकर या सीखकर अगर आप जानते भी हैं तो उन्हें यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ये था दादी माँ के पाठ से सारा का सारा Question Answer। तो आपको यह Question Answer समझ में आया, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, हमें comment करके भी बताएं कि आपको कैसा लगा। और हमारे Channel के प्लेलिस्ट में जाकर और भी जो class 7 से हिंदी से रिलेटेड वीडियो है वो आप देख सकते हैं। और हमारे Channel के प्लेलिस्ट में आपको हर एक लेखक का जीवन परिचय भी लगभग मिल जाएगा, उसे भी आप देख सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं और इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए हमारे Channel को SUBSCRIBE कर लें।
हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।